राजस्थान के जिवन सहर जैपूर के बीच इस्थित आकर्षक सिसौदिया रानी महल और गार्डन जो प्रेम राजसाही और उत्किरिष्ट सिल्फ कोसल के परमान है 1728 में महराजा सवाई जैसिंग द्वितिये द्वारा अपनी प्रिया दूसरी पत्नी उदैपूर के सिसौदिया राजपुत वन्स की चंद्रकूर के लिए निर्मित महल और उद्धान के एक मनोरम नखलिस्तान के रूप में खड़ा है जो अतीत की कहानिया सुनाता है सिसौदिया राणी महल की कहानी प्रेम के जादू में डूबी हुई है महराजा सवाई जैसिंग एक परशित खगोल सास्त्री और बिद्वान चंद्रकूर की किरपा और बुद्धी से मोहित हो गये थे उसका हाथ जीतने के लिए वा एक अनोखी सर्थ पर सहमात हुई उनका बेटा जैपुर सिंहासन का उत्रादिकारी बनेगा भले ही उसके अन्य पत्नियों से बेटे के उना हो या उलेकनिया बाव उनकी सिसोधिया रानी के प्रती महराजा के सने की गाराई को दरसाता है कई अस्तरों पर फैला हुआ सिसोधिया रानी गारण महराजा की अपनी रानी के लिए आश्रय हस्तल बनाने की इक्छा का परतीक है जिवन्त फूलों की केवारिया जहर्मों वाले फवारे और जतिल जल चैनलों से युक्त हरी भडी छते हिंदरीयों को अनन्त प्रदान करती है भगवान क्रिष्ण और राधा की प्रेम कहानी के द्रिश्यों को दर्शाने वाले बित्ती चित्रों से सुसजित उत्क्रिष्ट रूप से चित्रित मंडप और द्रिगाय महौल में दीवे रोमांस का असपर्स जोडते हैं सबसे उची च्छत पर इस्तित दो मंजिला महल राज सीता का असास कराता है इसकी मुगल प्रेरित वास्तुकला राजपुत तत्वों के साथ सहजिता से मिस्टित होती है जो एक अद्वितिये और मंत्र मुद कर देने वाली सुन्दरता का निर्मान करती है जटिल जाली दार खिरकिया अलंकरित महराब और सुन्दर अनुपातिक कमरे उस यूग की सिल्फ कोसल के बारे में बहुत कुछ बताते हैं सी सौधिया राणी महल और उद्धान ने अपने दिवारों के भीतर सदियों के इतिहास को देखा है महराजा मादो सिंगा जन्म जो बाद में सिंगहासन पर बैठे उन्होंने महल के विरासत में एक और अध्याय जोरा राणी के निदन के बाद भी महल का उप्योग साही परिवार्दवारा विश्राम अस्तल और ग्रिस्म का लिन निवास के रूप में किया जाता रहा आज सी सौधिया रानी महल और बगीचा एक लोग प्रिय परियाटन अस्तल है जो जैपूर के राजगरानों के सम्रिद जीवन साहली की जलक पेस करता है परियाटक हरे भरे बगीचे में घूम सकते हैं जटिल वास्तुकला को देखकर आचारे चकित हो सकते हैं और बीते यूग के माहल का आनन्द ले सकते हैं महल जो अब एक होटल में परिवर्तित हो गया है मेहमानों को साही आकर्षन परतियक रूप से अनुभाव करने की अनुमती देता है शी सौधिया रानी महल और उद्धान प्रेम लचिले पन और कलात्मक्ता के परति के रूप में खड़ा है उनकी अस्थाई सुंदरता समय से पड़े लुभावनी उद्ध क्रिश्ट क्रितियों को बनाने की मानिवियच हमता की याद दिलाती है वे हमें भावयता रोमांस और फुसुसाय रहस्यों की दुनिया में वापस ले जाने के लिए आमंतरित करते हैं जिससे हमें आचड़ और विश्मय का एसास होती है मुझे आसा है कि सौदिया रानी महल और उद्धान के इतिहास कहानी और वास्तू सिल्फ चमतकारों सहीत विश्तरित विवरन ने आपकी रूची बढ़ा दी होगी और भी ऐसे ही महलों और कीलों के बारे में जानने के लिए हमारे वीडियोज देखे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोज को सेर करें